हेलो एब्रिवन आज हम प्रफॉर्म करेंगे एक्टिविटी 12.5 जिसका मैंने यह सेट अप त्यार किया है तो एक्टिविटी आप देख सकते हो NCRT में यहां पे हमारे पास 3 रिजिस्टेंस है यह हमारी बैटरी यहां पे और यह स्विच मैंने जॉइन किया है यहां बेटर मैंने नहीं दगाया है क्योंकि हमने तीनों रिजिस्टेंस का वोल्टेज चेक करनी है V1, V2 and V3 तो हम वोल्टेज चेक करेंगे with the help of this multimeter तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहां बेटरी यूज करेंगे यह वदी उसको मैंने connect कर दिया स्विच मैंने on नहीं की है वोल्टेज मिटर हम यूज करेंगे यहां से यहां पे reading हम चेक करेंगे अब हम चेक करेंगे सबसे पहले potential difference across R1 तो R1 का हमारा potential difference कितना आ रहा है 1.04 तो यहां पे हम लिख लेते हैं इसी तरह से R2 का potential difference हमारा कितना आ रहा है 1.10 R3 1.09 तो total हमारा potential difference तीनों को अगर हम add करें V1, V2 और V3 को add करें तो हमारा रहा है 3.23 तो चेक करते हैं कि हमारा यही आएगा तो आप देख सकते हो कि यह 3.24 यह 3.23 आ रहा है means V1, V2 और V3 तीनों का सम हमारा कितना आ रहा है total potential difference across X and Y बढ़ि कि बढ़िए